कि इंटर्वे में अच्छे नंबर किसको मिलते हैं किस चीज के नंबर मिलते हैं अगर मैं इसको एक वाकिय में कहूं तो आपने वहां कैसा महौब बनाया इसके नंबर मिलते हैं और सघल भाषा में कहूं तो आपके smartness के नुमर मिलते एक शब्द में कहना हो तो स्मार्टनЕस कहड़ेगी है और स्मार्टनЕस का मतलब वह नहीं होता जो आप में कुछ लोग सोच रहे हैं कि मैं तो बच्षों से स्मार्ट देखता हूं वह वह वहला नहीं है. अब कितने संदर देखते हैं इससे भेले बर का फरक नह समय इंटर्विय में क्या होता आप सूचके देखिए 65 साल की उस्त उम्र के पांस लोग बैठे होते हैं अब आप महा गए अगर आप बहुत सुंदर हैं तो उनको फर्क नहीं पड़ेगा जिनको फर्क पड़ सकता हो बाहर छूट गए वो तो अंदर आए नहीं 65 साल के व्यक तो आपके सुंदर्ता तो दो-चार-पांच सेकेंड के बाद असर नहीं डालेगी हैं और यदि आप सुंदर हैं पर ठीक से बात नहीं रखते हैं तो और गुस्ता हो रहाएगा कि बताओ मू तो ऐसा भी भगवान ने लेकिन दिवाग एक दम भी है तब यह भावाद ही ल तो क्या काम आएगा स्मार्टनेस के दो मतलब हैं पहली बात आप जो आंसर समाह देंगे उनकी क्वालिटी है और दूसरा आपकी जो स्पीकिंग या बिहेविंग स्किल्स हैं जो प्रेजेंटेशन स्किल्स हैं वो काम आएंगे अगर आप बहुत स्मार्ट तरही किसे बात तो तीन दिन तक नहीं नहीं मुझे रियास करना पड़ता है नहीं मैं सब्सक्राइब पांच बजे ही गाता हूं मैं इस समय नहीं कहा सकते हैं इतने नकरे इतने नकरे बोलने वाले का बूड़ी खतम हो जाता है कि छोड़ो इससे बढ़िया और उसमें कोई और आवाज आ बीच में 500 लोगों के बीच में कोई वच्चा इतनी हिम्मत करे मजच थोड़ना है मज़ा इस वच्छरिने ताली बजवादी मज़ा थोड़ना है बहुत कॉंफिडेंस है यह इतने लोगों के बीचन कुछ करने के लिए फिर ख़ड़ों के शेषिन सुना दिये कितनी बड आफशारी तरीके से संक्षेप में रखने की स्किल चाहिए दम के साथ कोई आप से सही बात के विरुद्ध तर्क दे उस तर्क से टकराने की स्किल चाहिए किसी के तर्क को खारिज करना हो तो तर्क को खारिज करते हुए भी आपकी आवाज विनम्र रहे ये स्किल चाहिए अ प्लेजी पूरानेगा!